हेलो फ्रेंद्स वेलकम बेफ तो तो कार उटर सो ताटा कम बने के पास एक मेड़िसाज SUV कार नहीं थी इसलिए टाटा मेड़िसाज SUV को लॉच्छ करने वाला है टाटा ब्लैकबट को ब्लैकबट को ओमेगा आर्क प्लैट्वाम पर बनाया जाएगा जिस बेस पर टाटा की ह आरियर और सफारी बनी है जिसके नहीं टाटा हाई स्टेंद स्टील का यूज करेगा जिस तरीके से टाटा की नेक्सोन सब कॉंपेट SUV जिसको ग्लोगल एंसी एप में 5 आफ्र 5 स्टार रेटिंग मिली है उसी तरीके से टाटा की ब्लैकबट को भी 5 आफ्र 5 स्टार से कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तो आपके पास नोटिफिकेसन पॉंस और अगर में टाटा ब्लैकबट के एकस्टीर डिजाइन की बात करूं इसका एकस्टीर डिजाइन रहेगा और इसके फ्रंट में आपको नए एलिमेंट देखने को मिल जाएंगे जैसे की जैसे की नए डिजाइन की ऐलेड लाइट और इसके फ्रंट में आपको फर्स सेट अप भी देखने को मिल जाएंगे जो बहुत जाएंदा कूल लग रहा है और इसके अदर आपको साइड क्लाइडिंग का उप्सन मिलने वाला है और आपको रूफ रिल का ऑप्सन भी इसकी रियरे में आपको अरुफ मांटें स्पोयलर और सार्क फिन अंटिना रियर वाइपर जैसे इसके अंदर आपको जाड़ता फीचर आपको इसके रियरे में मिल जाएंगे तो Tata Blackbird कौन सी गाड़ी को रिवेल करने वाली है इसके अंदर कंपनी कौन से कौन से इंजन्स ओफर करेगी और यह है Tata Blackbird किस प्राइस पॉंट पे लॉंच होने वाली है तो जानेंगे इस वीडियो के अंदर तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं ताता की Blackbird काफी सारी गाड़ी को रिवेल करने वाली है जिसमें सामिल किया की सैल्टोस, हंडाई, क्रेटा, निसान की किक्स और रैनो की डस्टर सामिल है अगर हम एक तरफ देखें तो Tata के पास नेक्स और जिसका प्राइस स्टार्ट होता है साड़े साथ लाग से स्टार्ट होकर साड़े 12 लाग रुपेश तक मिल जाती है और दूसी तरफ है Tata की Harrier जो फुल सैज SUV है जिसका प्राइस स्टार्ट होता है साड़े 3 लाग से सुरू होकर 20 लाग रुपेश तक मिल जाती है लेकिन Tata के पास अभी तक कोई भी ऐसी SUV नहीं है जो हुंडाइ क्रेटा और किया के सेल्टो उसके साइज की हूँ तो इसलिए Tata अपनी ब्लैक बर्ड को लाँच करने वाला है इंडियन मार्किट के अंदर जिसका अभी तक कोई भी ऑफिस्यल नेम लाँच नहीं हुआ है नो डाउट भाई की हैरियर एक बहुत बढ़िया गाड़ी है लेकिन हैरियर एक फुल्म सा जैसी भी होने करण आप इसको डेली रूटीन में सिटी ड्राइब में यूज नहीं कर सकते लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना है कि टाटा ब्लैकबर्ड जो लॉँच होने वाली है वो नेक्स वान से थोड़े अपर सेगमेंट की हो तो इसे ही टाटा अपनी ब्लैकबर्ड को लॉँच करने वाला है तो अगर आप बात करें टाटा Blackboard में मिलने वारे एंजिन ओप्सन के बारे में तो इसके अंदर आपको 1.5 निटर का पैट्र निटर मिलने वाला है जो 120 PS की पावर निकाल के देगा और दूसरा है 1.5 निटर का डिजिन इसके अंदर आपको 140 PS की पावर निकाल के दे सकता है और तीसरा है 1.5 निटर का तर्बो पैट्र निटर जिसके अंदर आपको अराउंड 500 से जो 60 HP पावर निकाल के देगा जो इस सेमुलेंड में बहुत जादा बहतर होने वाली है तो कहीं न कहीं टाटा अपनी गाड़ी के अंदर किसी भी तरीके से कोई भी ऐसी गलती नहीं आपको प्रवाइड की जाएगी और ताटा बिलाइवर्ड आपको फ्रंट फिल ड्राइव और साथ में आपको मल्टिड्राइविंग मोड्स भी आपको इसके अंदर आपको ब्लैक और बेज कलर का डूल टॉन कलर देखने को मिलेगा जो कि टाटा के बैजिंग के साथ पिर्फिस पोक इस्टेयर थो आपको इसके एंदर और साथ जाद में आपको इसके अंतर 10.25 मिंट का बहुत बढ़ा जाद बढ़ा ज्याद ऑड़ा तो नहीं है लेकिन काफी हात तक बड़ा टाइस में देखने को मिल सकता ह। और जिसके अंदर आपको Apple CarPlay और Android Auto को सपोर्ट करेगा इसकी इंटिरियर में आपको 5% की सीटिंग आरेजमेंट आपको इसके स्टेरिंग पे स्टेरिंग मांटने कंट्रोल एंड क्रूस कंट्रोल जीसे स्टेरिंग आपको इसमें देखने को मिल सकते हैं और इसके अंदर आपको front में heated and ventilate seats भी देखने को मिल सकती हैं और rain sensing wiper, automatic headlamps और इसके अंदर आपको 6 speaker JBL जैसे sound system quality देखने को मिल सकती है जो बहुत जाद भैतर है JBL के system ये सभी सांदा feature आपको Tata Blackbird के अंदर आपको देखने को मिलने वाले हैं